बूर्णिंग सुदेंस वेलकम तो दी ओनलाइन क्लासे स्रों मार्डेंस चिल्रों एकेडमी तोड़ा विल टीच यू सोचल स्टडीस ऑफ क्लास 5 चाप्टर 2 मैप ओपन पेज नंबर 15 कलर्स मिन्स रंग कलर्स यूस्ट तो डिफरेंट तैप्स ऑफ इन्फरमेशन तो रंग है प्रंगों कि एक समान योजना इस्तमाल करते हैं ताकि भू आक्रितियों में तरह तरह का अंतर कर सके और yourself मिन्स इक समान schemes योजना है कि हमें और the distinguish means अंतर करना वेरियस मैं तरह-तरह क और लैंड फॉम मिन्स आकृतियां ब्लू कलर इस यूज़ टो वाटर बॉड़ी तो ब्लू कलर हमें क्या पता है कि कहां पर पानी है जैसे अधिक तर आपर महासागर है समुंद्र है नदियां है या जील है आशोन इन ब्लू कलर तो यह सब ब्लू कलर में दिखाया जाता है प्लू o a dark shade of blue ends which the water जो डाक कलर का ब्लू होगा उसरे यह पता जलता है कि सुचित क्या जाता है कि कहां पर गहरा पानी है पानी कि गहराई कितनी है and light shade of blue dino shallow water और जो light blue होगा उसे हमें ये सुचित किया जाता है कि shallow water means कम पानी है वहाँ green color stand for plain and forest area green color से हमें ये पता चलता है कि कहां बर plain है समतल भूमी है और पहाडी ही लगा है या जंगल ही लगा है shades of brown, purple and yellow color are used to show mountains, platoos और other highlands तो जो brown, purple और yellow color का shade है उसे हमें क्या पता चलता है कि कहां पर परवत है प्लेटोस है प्लेटोस मिन्स पहाडी मैदान और other highlands highlands मिन्स पहाडी ही लगा आपर पहाडी ही लगा है now next pitch though almost the same color scheme is used for maps all over the world almost मिन्स लगबग लगबग एक समान जो का रंग है वो पूरे संसार में map के लिए एक समानी का रंग का इस्तमाल होता है a key or a legend given along with a map to understand it accurately may differ slightly from map to map key means सुता है समान और legend means अख्यान key और a legend given along with a map तो ये map के साद समान दिया जाता है क्योंकि ताकि इसे हमें सही रूप से सही रूप से में पता चल सके ये कुछ मतलब हर मतलब दूसरी map में अलग हो सकता है slightly अलग हो सकता है में तो हलका अलग हो सकता है a legend or key gives an idea about the height or depth represented by different colors तो ये समाधान और ये idea में बताता है कि कितनी उचाई है height or depth represented by different colors तो मतलब ये सुचित किया जाता है कि कितनी उचाई है और कितनी गहराई है अलग-अलग रंगों से और next is signs and symbols this I will teach you in the next video thank you